नमस्कार, astro tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। गणेश उत्सव 19 सितंबर से 28 सितंबर तक चलेगा, यानी कि गणेश चतुर्थी से अनंत चतुर्दशी तक ये उत्सव मनाया जाएगा। गणेश उत्सव के दौरान भगवान गणेश का पूजन करना, विशेष रूप से उनके मंत्रों का जाप करना बहुत ही पुण्य प्रदान करता है। ऐसा कहा जाता है कि किसी भी देवता की आराधना से पहले या कोई भी शुभ काम करने से पहले या कोई छोटा से छोटा काम, साधारण से साधारण काम भी अगर हम करते हैं, उससे पहले यदि हम गणपति का स्मरण कर लेते हैं, भगवान गणेश का पूजन कर लेते हैं, तो उन कार्यों में कोई बाधा नहीं आती। इसीलिए आपने देखा होगा कि बिना भगवान गणेश की पूजा के कोई भी मांगलिक कार्य शुरू नहीं होता है। पहले भगवान गणेश की पूजा की जाती है, फिर मांगलिक कार्य शुरू होता है। यहाँ तक कि एक मुहावरा बन गया है कि कार्य को प्रारंभ करने के लिए लोग कहते हैं श्री गणेश करिए। ये मुहावरा आपने सुना होगा। तो हमारे धर्म ग्रंथों में भगवान गणेश की पूजा सबसे पहले करने का निर्देश दिया गया है और भगवान गणेश को सभी देवताओं में प्रथम पूज्य का अधिकार भी प्राप्त है। गणेश जी की पूजा आज से नहीं हो रही है, वैदिक काल से हो रही है, प्राचीन काल से हो रही है। भगवान गणेश जी के मंत्रों को आप देख सकते हैं, ऋग्वेद में, यजुर्वेद में भगवान गणेश जी के मंत्र लिखे गए हैं। तो सदियों से भगवान गणेश की पूजा होती चली आ रही है। भगवान शिव, भगवान विष्णु, सूर्यदेव, दुर्गा जी की पूजा के साथ साथ गणेश जी की भी पूजा को विशेष महत्व दिया गया है। पांच प्रमुख देवों में भगवान गणेश का नाम आता है। गण का अर्थ होता है वर्ग, समूह या समुदाय, और ईश का अर्थ होता है स्वामी। तो ये गणों के स्वामी हैं, भगवान शिव के गणों के स्वामी हैं, देव गणों के स्वामी हैं। इसीलिए भगवान गणेश को गणेश कहा जाता है, गणों के ईश यानी गणों के स्वामी। तो भगवान गणेश का ये उत्सव, गणेश उत्सव मना करके आप सभी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं और आगे आने वाले समय में आपके जीवन में कोई कष्ट ना आए, परेशानी ना आए, इसकी प्रार्थना आप गणेश जी से अवश्य करिएगा जब आप गणेश जी का पूजन करें। छोटी सी पूजा आप प्रतिदिन कर सकते हैं। प्रतिदिन भगवान गणेश को प्रणाम करिए, पुष्प अर्पित करिए, अक्षत अर्पित करिए, तिलक लगाइए। गणेश जी को मोदक प्रिय है, मोदक अर्पित करिए। दूब घास बहुत प्रिय है, वो अर्पित करिए और गणेश जी को प्रणाम करिए और प्रार्थना करिए कि आपके जीवन में कष्ट और परेशानी ना आए। इस तरीके से पूजन करके आप जो है इस गणेश उत्सव का लाभ उठा सकते हैं।
तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। देखते रहिए astro tak. नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।